ये है KRISHI DARSHAN.
किसान भाइयों नमस्कार। KRISHI DARSHAN कार्यक्रम में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, हमारी सरकार का ये प्रयास रहता है कि वो वो सभी कार्य करे, ऐसे संगठनों का निर्माण करे जो नए नए कृषि में हो रहे अनुसंधानों को करे, किसानों को प्राप्त ऐसी जानकारियाँ पहुँचाएँ जिससे वो लाभ लें और अपनी आय को दोगुना करें। कृषि विश्वविद्यालय जोबनेर क्या कार्य कर रहा है, कैसे अनुसंधान कर रहा है, किस प्रकार के शोध कर रहा है, इस विषय पर और अधिक हम जानकारी लेते हैं वहाँ के कुलपति श्री बलराज सिंह जी से।
श्री कर्ण नरेंद्र कृषि विश्वविद्यालय आज कृषि अनुसंधान के क्षेत्र में इस प्रदेश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य कर रहा है। अगर मैं बात करूँ किन फसलों पर हम महत्वपूर्ण रूप से अनुसंधान का कार्य कर रहे हैं, उसमें गेहूँ, जौ, चना, मसूर, फील्ड पी, सब्जियाँ, मूंगफली, गवार, चावला, बाजरा, ये प्रमुख फसलें हैं जिनके ऊपर हम बहुत महत्वपूर्ण रूप से कार्य कर रहे हैं। और हमारा जो स्कीम्स हैं जो अनुसंधान की, तीन स्कीम जो हैं हम वो जोबनेर में जो मुख्यालय है S K N college of agriculture में चल रही हैं, जिसमें रेपसीड, मस्टर्ड एंड तारामीरा, इसके अतिरिक्त सीड स्पाइसेस बहुत ही महत्वपूर्ण स्कीम है जिसमें जीरा, धनिया, सौंफ, मेथी, अजवाइन ये फसलें आती हैं। इसके अतिरिक्त एरिड फ्रूट्स जो अर्ध शुष्क या शुष्क जलवायु वाले जो फल हैं उनका जो हमारा जो फार्म है वो आसलपुर में है। वैसे S K N college of agriculture में भी काफ़ी उसकी प्लांटेशन है अलग अलग क्रॉप्स की, उस पर भी अनुसंधान कार्य जारी है। लेकिन जो मुख्य फसलें हैं वीट, बार्ले और उसके अतिरिक्त लेंटिल, चिकपी और फील्ड पी, अभी रबी के अंदर इनके ऊपर जो अनुसंधान का कार्य है वो रारी दुर्गापुरा में जारी है, क्योंकि जोबनेर में एज सच पानी की कमी है और पानी की कमी को देखते हुए ज़्यादा स्कीम्स हम रारी दुर्गापुरा में चलाते हैं। जहाँ तक गेहूं की बात करें, गेहूं के अंदर हमारी यूनिवर्सिटी ने रारी दुर्गापुरा से बहुत ही महत्वपूर्ण किस्में इस प्रदेश के लिए विकसित की हैं। पुरानी किस्में भी आज तक फार्मर्स के फील्ड पर बहुत महत्वपूर्ण रूप से प्रचलित हैं, जिसमें मैं नाम लेना चाहूँगा राज तीस सतहत्तर, जो कि वंडर व्हीट वैरायटी कहलाती है, आज भी किसानों के खेत पर। इसके अलावा सैंतीस पैंसठ बहुत ही महत्वपूर्ण लेट सोन वैरायटी है, सैलिनिटी टॉलरेंट है। और इसके अतिरिक्त जो हमारी चौदह बयासी जो वैरायटी है, चपाती मेकिंग में बहुत ही अच्छी गुणवत्ता रखती है और बहुत डिमांड में है। इसके अतिरिक्त चालीस सैंतीस जो हमारी वैरायटी जो लेटेस्ट जो डेवलप हुई है वो जो है हाई डिमांड में फार्मर्स के फील्ड के ऊपर, उसका सीड प्रोडक्शन पर हम मेजर फोकस कर रहे हैं। जहाँ तक अनुसंधान की बात है, हम अब जो नया अनुसंधान जो कृषि विश्वविद्यालय में कर रहे हैं उसमें गेहूं में क्वालिटी के साथ बायोफोर्टिफिकेशन, जैसे हमने बाजरे में किया है, जिंक और आयरन के लेवल को बढ़ाया है, अब हम वही काम गेहूं में भी कर रहे हैं, क्वालिटी के साथ, चपाती मेकिंग के साथ बायोफोर्टिफिकेशन। इसके अतिरिक्त जो मुख्य काम हमने हाथ में लिया है अभी जलवायु परिवर्तन को देखते हुए, वो टर्मिनल हीट टॉलरेंस, कि पता नहीं कब ठंड चली जाए और कब एकदम से टेम्परेचर शूट शूटअप कर जाए, तो ऐसी स्थिति में सबसे ज़्यादा नुकसान हमारी जो मेजर फूड क्रॉप है, स्टेपल फूड क्रॉप है गेहूं, उसको होता है। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए हमने ये जो काम लिया है टर्मिनल हीट टॉलरेंस का। बाकी हम ड्रॉट टॉलरेंस, सैलिनिटी टॉलरेंस और इसके अतिरिक्त जो है हमारा जो है रस्ट, येलो रस्ट और ब्राउन रस्ट, इसके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं पूरे देश में सीरियल सिस्ट नेमेटोड्स जो काफ़ी प्रभावित करते हैं गेहूं को और जौ की फसलों को, उसके लिए भी जो फैसिलिटी अवेलेबल है वो हमारे पास दुर्गापुरा में बहुत पुरानी फैसिलिटी स्क्रीनिंग की अवेलेबल है, शायद पूरे देश में वो फैसिलिटी हमारे पास ही है। और उसके अगेंस्ट भी हमारे पास दो वैरायटी आज सीएनएन के अगेंस्ट रोधिता लिए हुए हैं। उसके अतिरिक्त जौ में हम बहुत महत्वपूर्ण रूप से काम कर रहे हैं और जौ में हम पुराने टाइम में हमारे पास feed barley, dual purpose barley, malting type दो वैरायटीज़ हैं जो इंडस्ट्रीज़ को जाती है, माल्ट इंडस्ट्रीज़ को। इसके अतिरिक्त अभी हमने जो नया कार्यक्रम शुरू किया वो फूड बारले को लेके, जैसा गेहूं से लोगों को एलर्जी है ग्लूटेन के कारण, और दूसरा उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी ज़्यादा है, ब्लड शुगर को ज़्यादा बढ़ाता है, तो उसका कोई रिप्लेसमेंट चाहिए तो उसका बेस्ट रिप्लेसमेंट जो है जौ हो सकता है। एक तो गेहूं के मुकाबले कम पानी लगता है, ज़्यादा खारे पानी में हो सकता है, और एक जब टर्मिनल हीट टॉलरेंस की बात करते हैं तो कहीं जौ ज़्यादा प्रभावित नहीं होता गेहूं के मुकाबले। और इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम फूड बारले पर काम इनिशिएट हमने दुर्गापुरा में किया है। इसके अतिरिक्त हमने बालमार्ट से बड़ा सहयोग किया है, एमओयू साइन किया है, जो माल्टिंग इंडस्ट्री है बड़ी, और उसका एक कारण है हमारा कि हम लोग जो हैं और high malting type high yielding variety, क्योंकि अभी वर्तमान में हिंदुस्तान ढाई लाख मैट्रिक टन जौ बाहर से मंगाता है, तो उसको कैसे मिनिमाइज करें, उसको कैसे कम करें, इस बात को ध्यान में रखते हुए हम काम कर रहे हैं। जहाँ तक चने की बात है, चने में बहुत महत्वपूर्ण किस्में, चाहे वो विल्ट के अगेंस्ट हो, रेसिस्टेंस हो, टॉलरेंस हो, ड्राई रूट रॉट के अगेंस्ट रेसिस्टेंस की बात हो, टॉलरेंस की बात हो, और मैं स्क्रीनिंग की बात करूँ, जो फैसिलिटीज़ हैं डीआरआर के अगेंस्ट, ड्राई रूट रॉट के, पूरे देश में हमारे पास दुर्गापुरा में ही वो फैसिलिटी अवेलेबल है। अगर किसी को भी कोई स्क्रीनिंग करनी होगी तो दुर्गापुरा आना पड़ेगा, वो हम काम कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त बोरर के अगेंस्ट भी हम काम कर रहे हैं, अलग अलग क्वालिटी, अलग अलग साइज सीड का, और यील्ड लेवल, सैलिनिटी, ड्रॉट, इन सब एस्पेक्ट्स पर हम चने में काम कर रहे हैं। जो अब मुख्य काम हम हाथ में ले रहे हैं चने में, वो है मैकेनिकल हार्वेस्टिंग। क्या चने की कटाई हम कंबाइन से कर सकते हैं, तो उस विषय को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं रिसर्च के एरिया में। इसके अलावा हम काबुली चने में भी बहुत महत्वपूर्ण किस्में हमने दी हैं और आगे भी काम कर रहे हैं। लेकिन जैसे छोला ज़्यादा महंगा होता है तो गरीब आदमी कभी ढाबे वाला या होटल वाला वो सब्जी नहीं खिलाएगा, तो उसका रिप्लेसमेंट हम देख रहे हैं फील्ड पी के रूप में, क्योंकि फील्ड पी रोगों से रोधिता उसके अंदर है, चाहे विल्ट हो या दूसरे रोग हों, तो ऐसी स्थिति में फील्ड पी की यील्ड भी ज़्यादा होती है, तो उस पर भी हम और लेंटिल के ऊपर भी हम जो है ना काम कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त बाजरे में जो खरीफ की फसल है, बाजरे में बहुत महत्वपूर्ण किस्में हमने हाइब्रिड डेवलप किए हैं, आर एच बी दो सौ तैंतीस, दो सौ चौंतीस। बाजरे में इन दो किस्मों के अतिरिक्त अब हम आगे बढ़ रहे हैं और हमारा मुख्य जोर ड्रॉट के ऊपर, हीट टॉलरेंस के ऊपर और बायोफोर्टिफिकेशन पर तो रहेगा ही, लेकिन अब हम चाह रहे हैं रेंसिडिटी, जो खट्टा हो जाता है आटा, उसको कैसे कम किया जाए, या तो टेक्नोलॉजी डेवलप करें या वैरायटी में भी कोई करेक्टर इनबिल्ट कर सकते हैं क्या, तो उस तरीके का काम हमने बाजरे में शुरुआत की है। इसके अतिरिक्त हम मूंग के अंदर भी काम कर रहे हैं। मूंगफली के अंदर भी बहुत महत्वपूर्ण रूप से, चाहे वो भूजनित रोग हो, चाहे वो यील्ड की बात हो या ऑयल कंटेंट की बात हो, अभी हमने 559 जो हमारी वैरायटी है मूंगफली की, शायद देश में सबसे बड़ी गिरी का साइज हमारा है, जो कर्नेल साइज है और ऑयल कंटेंट। इसके अतिरिक्त भी हम आगे बढ़ रहे हैं मूंगफली के अंदर और हमारी कई किस्में बड़ी महत्वपूर्ण रूप से किसानों के खेत पर छाप छोड़ रही हैं और उनका हम बीज उत्पादन पर भी मुख्य रूप से जोर दे रहे हैं। तो इस तरीके से गवार के अंदर बहुत अच्छी महत्वपूर्ण किस्मों का विकास किया है और आगे भी कर रहे हैं हम। और अब वेजिटेबल टाइप गवार पे भी हम काम कर रहे हैं। काउपी के अंदर, चावले के अंदर भी, चाहे वो कॉमन चावला हो या वेजिटेबल टाइप हो, वेजिटेबल्स में हमारा मेजर फोकस जो है वो मेलन्स के ऊपर है, वाटरमेलन, मस्क मेलन और टिंडा, या कहीं ना कहीं गवार और जो है सब्जी के रूप में या चावला, उसके ऊपर जोर है। एरिड फ्रूट्स में भी हम महत्वपूर्ण रूप से बेर पे, आंवले पे या जो है हमारा बेल पत्थर और दूसरे फ्रूट्स के ऊपर काम कर रहे हैं। सीड स्पाइसेस में निश्चित रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण फसल हमारी जीरा है देश की, और आज जीरे का निर्यात इतने बड़े देश को खिलाने के बाद 4000 करोड़ रुपए से ज़्यादा जीरे का निर्यात है। तो ऐसी स्थिति में हम उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं कि क्या हम जीरे की वैरायटीज़ 125-30 दिन से घटा के 100 दिन पर ला सकते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा चैलेंज हमारा अल्टरनेरिया ब्लाइट है, झुलसा है, उसका प्रकोप जो है एंड में होता है फरवरी 15 के बाद लगभग, जो जलवायु की परिस्थितियां होती हैं उत्पन्न उनके अनुरूप। तो ऐसी स्थिति में हम चाहते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटी और एक जर्मिनेशन को स्पीड अप, स्पीड अप करना चाह रहे हैं, क्योंकि जीरे का जो जर्मिनेशन अंकुरण उसमें 14-16 दिन लगते हैं, तो हम चाहते हैं कि क्या जर्मिनेशन को 8 दिन पे ला सकते हैं घटा करके। तो ये काम हम महत्वपूर्ण रूप से फसलों पे, धनिया पे, मेथी पे काफ़ी किस्में विकसित की हैं हमने जोबनेर से, जो महत्वपूर्ण रूप से किसानों के खेत पे काम कर रही हैं। तो इस प्रकार से ओवरऑल एग्रीकल्चर रिसर्च में हमें अब एक रोड मैप तैयार कर रहे हैं 2050 का, विजन 2050, जिसमें हम सारा एक वो दिखाएंगे कि भविष्य में हमें क्या ज़रूरत पड़ेगी, घटते हुए पानी, जलवायु परिवर्तन और सारी परिस्थितियों को देखते हुए या खान पान की बदलती आदत, इन सब चीज़ों को देखते हुए हम जोर देंगे रिसर्च के ऊपर। जहाँ तक कृषि शिक्षा की बात है, कृषि शिक्षा में भी हमारा कृषि विश्वविद्यालय जैसे हमारे खुद के, ये तो पुराना, सबसे पुराना कॉलेज है S K N college of agriculture Jobner, सैंतालीस का है आज़ादी से पहले का, इसमें तो मेन फोकस है ही है। बीएससी एग्रीकल्चर है, दो बैच चलते हैं चौंसठ चौंसठ के। इसके अतिरिक्त एमएससी पीएचडी हमारी आठ डिसिप्लिन्स के अंदर है। रारी दुर्गापुरा में हमने छः सब्जेक्ट्स में इसी साल से मास्टर्स और पीएचडी प्रोग्राम शुरू किए हैं और कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर फतेहपुर के अंदर भी हमने चार सब्जेक्ट्स में मास्टर्स डिग्री शुरू की है। इसके अतिरिक्त हमारे यूजी की अगर बात करें तो लगभग पंद्रह कॉलेज हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज हैं। इसके अलावा तेरह कॉलेज राज्य सरकार के जो हायर एजुकेशन के पास है, उनका भी परीक्षाओं का संचालन, निगरानी का संचालन हम करते हैं। इसके अतिरिक्त जो है प्राइवेट कॉलेजेस हैं करीब करीब आठ दस, जिनका लगभग टोटल हम चालीस कॉलेज कॉलेजेस की परीक्षाएं कराते हैं। लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेजेस आज कृषि शिक्षा के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण रूप से अग्रसर हैं और हमारा मुख्य उद्देश्य उच्च गुणवत्ता शिक्षा, personality development, communication skills, confidence building, इनके ऊपर फोकस है हमारा बच्चों में। और हमारे बच्चों में हम स्किल डेवलपमेंट कर रहे हैं, क्रिएटिविटी बढ़ा रहे हैं। देखा भी हमारे जो कृषि विज्ञान मेले में कि किस तरीके से हमारे बच्चे आज यूजी के बच्चे, मास्टर्स पीएचडी के बच्चे, ए, सारा प्रोग्राम को हमारे बच्चे हेल्प करते हैं आयोजित करने में। स्वच्छता अभियान में हमने एक्सपोजर विजिट कराई है बच्चों की इंटरनेशनल, चार देशों में चार बैचेज में हमने बच्चों को भेजा। और इसके अतिरिक्त साइंटिस्ट को भी हमने करीब करीब पंद्रह साइंटिस्ट को आठ कंट्रीज में एक्सपोजर विजिट के लिए, ट्रेनिंग के लिए भेजा। तो हर तरीके से अब स्मार्ट क्लासरूम है हमारे पास, बेस्ट फैसिलिटीज़ लेबोरेटरीज की हम डेवलप कर रहे हैं, ऑलरेडी हैं जो हैं, लेकिन मजबूत कर रहे हैं अब। इसके अतिरिक्त एक हम जो नई जो सेंटर बना रहे हैं, centre of excellence on food technology और फूड टेस्टिंग लैब, जिसको हम एन ए बी एल एक्रेडिटेड कराना चाहते हैं, वो रारी दुर्गापुरा में स्थापित कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त अभी तक इतना पुराना कृषि विश्वविद्यालय होते हुए हमारे पास जैव प्रौद्योगिकी, बायोटेक्नोलॉजी की, प्लांट बायोटेक्नोलॉजी की कोई लैब नहीं थी, कोई फैसिलिटी नहीं थी। अभी हमने वैज्ञानिक रिक्रूट किए हैं इस, इस फील्ड का, और अब हम वो लैब डेवलप करना चाह रहे हैं। बायोटेक्नोलॉजी और नैनो टेक्नोलॉजी के ऊपर भी महत्वपूर्ण रूप से हम काम करना चाह रहे हैं। बाकी ड्रोन का डीजीसीए अप्रूव्ड हमारा ट्रेनिंग सेंटर है और उसका भी क्या-क्या उसके भविष्य में क्या-क्या उसके चैलेंजेज हैं, जब ड्रोन का, नैनो यूरिया का, नैनो डीएपी का या एनपीके का इस्तेमाल करते हैं तो उस पर भी रिसर्च का काम हम लोगों ने शुरू किया है। तो ओवरऑल एजुकेशन में हम मजबूत कर रहे हैं हमारे सारे महाविद्यालय। जहाँ तक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात है, आठों कृषि महाविद्यालय जो अलग-अलग जिलों में है, जैसे जोबनेर में डेयरी टेक्नोलॉजी का है, या कोटपुतली में है, या नौगांव में है, या किशनगढ़ बास में है, या बसेड़ी में है, भुसावर में है, झिलाई में है, इन सब में भवन निर्माण का काम युद्ध स्तर पर चल रहा है और बाउंड्री हो गई, लैंड लेवलिंग का काम, एकेडमिक ब्लॉक, हॉस्टल, उनका अपेक्षा है, हमारी अपेक्षित है कि जून और जुलाई तक सब पूरा हो जाएगा और हम अपने खुद के भवनों में जो है ना सारा सेटअप चालू करेंगे। और इसके अतिरिक्त जहाँ तक एक्सटेंशन की बात है, एक्सटेंशन में वर्तमान में हमारे पास आठ कृषि विज्ञान केंद्र इन पंद्रह जिलों में कार्यरत हैं। इसके अतिरिक्त चार कृषि विज्ञान केंद्र और जिनका टेक्निकल जो सुपरविजन हम करते हैं, जो एनजीओ के पास या आईसीआर के पास है अलवर में। तो इस तरीके से कृषि प्रसार में भी हम बड़ा महत्वपूर्ण रूप से काम कर रहे हैं। और जो फार्म प्रदर्शन है या वहाँ पे डेमोस्ट्रेशन हैं हमारे केवीकेज के फार्म पे, क्रॉप कैफेटेरिया है, नई वैरायटीज़ का सारा डेमोस्ट्रेशन हम वहाँ करते हैं, नई नई टेक्नोलॉजीज़ का डेमोस्ट्रेशन हम वहाँ करते हैं। और अब हमने जो मुख्य काम हाथ में लिया है केवीकेज के मार्फत, वो लिया है प्लांटिंग मटेरियल हॉर्टिकल्चर में लार्ज स्केल पर प्लांटिंग मटेरियल फार्मर्स को उच्च गुणवत्ता वाला disease free, virus free, healthy planting material farmers को अवेलेबल कराने का वो हमने हाथ में लिया है। और उसके लिए हम दुर्गापुरा में एक बहुत बड़ी फैसिलिटी डेवलप कर रहे हैं। उसमें net houses, green houses, nursery raising technology पूरी हम विकसित कर रहे हैं। तो भविष्य में केवीकेज के मार्फत हम हमारे किसानों को बागवानी क्षेत्र में भी मजबूत करेंगे। मैं किसान भाइयों से, जितने भी हमारे किसान भाई राजस्थान प्रदेश से हैं या हमारे जो जुडिक्शन में आते हैं, सबसे अनुरोध है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हम लोगों से जुड़ें। हम हर तरीके की मदद किसानों की करना चाहते हैं, चाहे वह हाईटेक हॉर्टिकल्चर हो, संरक्षित खेती हो या फसल उत्पादन हो, दलहन उत्पादन हो, तिलहन उत्पादन हो। पशुधन की बात मैं करना भूल गया था, लेकिन पशुधन के क्षेत्र में भी हमने डेयरी टेक्नोलॉजी कॉलेज स्थापित किया है। ब्रीड इंप्रूवमेंट या प्रोसेसिंग, वैल्यू एडिशन, इन चीज़ों पर भी हम काम कर रहे हैं। तो मेरा सबसे अनुरोध है कि सब किसान कृषि विश्वविद्यालय के विभिन्न घटक कॉलेजों से या कृषि अनुसंधान जो केंद्र है उनसे या सब स्टेशन से या केवीके से जुड़े और हमारी जो भी रिसर्च है उसका लाभ उठाएं।
किसान भाइयों, देखा आपने कि विश्वविद्यालय किस प्रकार की गतिविधियां कर रहा है, किस प्रकार के शोध कार्य कर रहा है। ये सभी शोध आपके लिए लाभप्रद हैं। हम हमारे कार्यक्रम के माध्यम से इन सभी नवाचारों को, इन सभी अनुसंधानों को, इन गतिविधियों को आप तक हमेशा लेकर आते रहे हैं। इस कार्यक्रम में क्या कुछ आप देखना चाहते हैं, क्या आपकी जिज्ञासा है, यदि आप हमें लिख भेजें तो हम उन सभी को कार्यक्रम में शामिल करने का प्रयास करेंगे। पत्र लिखने के लिए हमारा पता है KRISHI DARSHAN कार्यक्रम, DD RAJASTHAN, दूरदर्शन केंद्र, जयपुर। किसान भाइयों, आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है KRISHI DARSHAN Jaipur at the rate Gmail dot com. किसान भाइयों, अब समय का इशारा हो चुका है कि हमें लेनी होगी आपसे विदा। हम कल फिर हाजिर होंगे खेती से जुड़ी हुई नई जानकारियां लेकर। तब तक के लिए दीजिए हमें आज्ञा। नमस्कार।